ब्रेक के बाद आपका स्वागत है जौला मुकी उकमंडल में रोजाना मेन और लिंक खस्ता खाल सरकों पर सफर करने पारे लोगों को जल्द ही राहत मिलेगी PWD के साथ बिधायक रमेश दवाला के साथ हुई बैठक में ये ने लिया गया कि उकमंडल की सरकों का प्रपोसरत तयार किया जा रहा है बज़र्ट अप्रूब होते ही टेंडर के प्रक्रिया पूरी होगी, सबसे ज़्यादा चेंगर की सरकों की मेंडिनेंस होगी मार्च के पाद मोसम कुलते ही इन सडकों की टायरिंग का काम शुरू हो जाएगा जवाला मुखी उपमंडल में रोजाना, मेन और लिंक खसता हाल सडकों पर सफर करने वाले लोगों को जल्द ही राहत मिलेगी PWD के साथ विधायक रमिष धवाला के साथ हुई बैठक में ये निर्ने लिया गया उपमंडल की सडकों का परपोजल तयार किया जा रहा है बजर्ट अप्रूब होते ही टेंडर की प्रक्रिया पूरी होगी सबसे ज़यदा चेंगर की सडकों की मैटिनेस होगी मार्श के बाद मौसम खुलते ही इन सडकों की टारिंग का काम शुरू हो जाएगा सडकों में चमबा पतन खुंडिया बारी मंजीन सपडी तीरी आदी सडकों की मरंबत होगी इस बारे में बिधायक पो योजनाब बूड के उपादिक्ष रमिश दवाला ने बताया कि किसी विक्षेतर की भागिया रेखाएं बहा की सडके होती हैं और जौला मुखी उपमंडल में पिछले पांच वर्षों में सडकों की हालत बेहत खराब है और उनकी टारिंग भी सही नहीं हो पाई है इसलिए एक बैटक लोग निर्मान विवा के साथ की गई जिसमें उपमंडल की सडकों के सुदार पर चर्चा की गई जल्द ही मार्च में इन सभी सडकों की मुरमत बोई टारिंग का कारे शिरू होगा और क्षेते की हर सडक को चाका चक बनाया जाएगा रमिश दवाला ने बताया कि इन सडकों की मुरमत के लिए बे अपनी बिधायक निदी से एक क्रोर प्या भी देंगे ताकि बजट में कोई कमी ना रहे इसके लाबा कहीं कोई पुलिया ये डंगों का कारे होगा बो भी करवाया जाएगा और उपमंडल की सभी सडकों को दुरूस्त किया जाएगा इसलिए इन सडकों का हम अपरेल मैं तक बेलकुल चके चक सडके जो बनाएगे